दोस्तों आज हम इस मोबाइल को रिपेयर करने वाले हैं। ये बिल्कुल ही डेड कंडीशन में अभी हमारे पास आया हुआ है। इसका पावर बटन मैं प्रेस करके आपको दिखाता हूँ, ये ऑन नहीं हो पा रहा है। और मोबाइल के डेड होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं आपको इस वीडियो में मैं बता दूंगा। आप इस वीडियो को देखकर आप अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नॉर्मल तरीके से डेड हुआ होगा तो आसानी से आप घर पे भी ठीक कर सकते हैं। और देखिए किन किन कारणों से होता है ये मैं आपको सबसे पहले बता दूंगा। सबसे पहले आपका जो मोबाइल है उसकी बैटरी, सबसे पहला कारण होता है बैटरी का। बैटरी का डेड हो जाना या फिर बैटरी का सही तरीके से चार्ज ना होना। यहाँ पर मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करवाता हूँ। आप सबसे पहले बैटरी का वोल्टेज चेक कीजिए कि बैटरी में वोल्टेज अभी है कितना। यहाँ पर देखिए बैटरी में 4.2 वोल्ट यहाँ पर आ रहा है, 4.2 वोल्ट आ रहा है। एंड यहाँ पर दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पर होता है चार्जिंग जैक के ख़राब होने का। यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर आप लगाइए और उसके बाद यहाँ पर वोल्टेज चेक कीजिए। अगर आपका चार्जिंग जैक सही रहेगा तो यहाँ पर वोल्टेज देने लगेगा। यहाँ पर वोल्टेज दे रहा है, यहाँ पर देखिए इस तरीके से 3.70 वोल्टेज करीब दे रहा है। तो इसका मतलब हमारा चार्जिंग जैक सही है और यहाँ तक वोल्टेज दे रहा है, नंबर टू। और नंबर तीन, आपका चार्जिंग जैक सही है, बैटरी सही है और यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रही है। इसका मतलब अंदर से कोई ना कोई ट्रैक कटा हुआ है या फिर कोई कॉइल जली हुई है, कोई इसमें कॉइल ख़राब है। ये तो आपका काम नहीं है, लेकिन आप बैटरी अगर ख़राब है तो उसमें दूसरी बैटरी डाल के आप चेक कर सकते हैं, या फिर डेड बैटरी को आप थोड़ा सा बूस्ट करके देख सकते हैं। इसको बूस्ट करने के लिए आप नॉर्मली आप यहाँ पर 5 वोल्ट का जो चार्जर होता है उसके दो प्लस माइनस फाइव वोल्ट उठा के यहाँ पर दे सकते हैं, तो उससे थोड़ा जो डेड रहेगी थोड़ा वो चार्ज हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर लगा के कर सकते हैं। अगर आपकी बैटरी में, वैसे बैटरी में आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर वोल्टेज वगैरह सब कुछ लिखी हुई रहती है। 3.8 वोल्ट यहाँ पर बैटरी का वोल्ट लिखा हुआ है, यानी कि 3.8 वोल्ट से थोड़ा सा नीचे अगर बैटरी का वोल्टेज आ जाता है तो बैटरी यहाँ पर मोबाइल को ऑन नहीं कर पाती है। मोबाइल को ऑन करने के लिए मैक्सिमम 3.8 वोल्ट, मिनिमम 3.8 वोल्ट होना चाहिए, उससे ऊपर वोल्टेज रहेगा तब जाके चार्ज हो पाएगा। और कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका जो है ना, आपकी बैटरी में ओवर चार्ज होने की वजह से भी आपका मोबाइल ऑन नहीं हो पाता है। फॉल्ट ऐसा भी आता है। यहाँ पर देखिए आपका जो है इसको लगाने पर, बैटरी को कनेक्ट करने पर यहाँ पर जो है चार्जिंग का ये पूरा लोगो बना हुआ आ रहा है, बट मोबाइल ऑन नहीं हो पा रहा है। देखिए यहाँ पर आपको बता दिया चार्जिंग लोगो बना हुआ आ रहा है एंड चार्ज भी हो रहा है, और क्या होता है कि यहाँ पर ये ऑन नहीं हो पाता है। देखिए ऑन नहीं हो पाता है, ये देखिए दबाने पर कोई भी यहाँ पर साइन नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है या तो पावर के बटन में प्रॉब्लम है या फिर ये पत्ता ख़राब है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप यहाँ पर करेंगे। मैंने इन स्टेप्स को आपको बता दिया, जो जो स्टेप्स आपके बस का हो तो उन्हें आप बिल्कुल यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। हो सकता है आपका काम आसानी से बन जाए। और एक चीज़ का आपने हमेशा ध्यान रखना है कि बैटरी कभी भी ना, कभी भी इसमें 4.3 वोल्ट से अगर ज़्यादा दिखा रहा हो तो ऐसी कंडीशन में बैटरी ओवरचार्ज होने की वजह से भी मोबाइल ऑन नहीं हो पाता है। इस कंडीशन में आपने बैटरी को थोड़ा सा ना ड्रेन करना रहता है, किसी मोटर वगैरह को लगा के या फिर कुछ भी तरीके से आप इसके वोल्टेज को ड्रॉप कीजिए और इसको 4.23 वोल्ट तक ले आइए। उसके बाद ये आसानी से जो है ना आपका मोबाइल को ऑन कर लेगा। तो बैटरी ओवरचार्ज होने की वजह से भी कभी-कभी मोबाइल ऑन नहीं हो पाता। इसमें जो प्रॉब्लम है ये देखिए, बैटरी अभी चार्ज है फुल, बट ये ऑन नहीं कर पा रहा है। तो इसमें ये बटन से ही रिलेटेड मुझे प्रॉब्लम लग रहा है, तो इसका सॉल्यूशन आज हम करेंगे। पहले मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ और फटाफट से इसके सारे स्क्रू खोल लेता हूँ और देखेंगे इसमें फॉल्ट क्या बन रहा है। Screwdriver अगर आप खरीदना चाहते हैं तो उस लिंक मैं आपको दे दूँगा, वहाँ से परचेज कर सकते हैं। सारे स्क्रू खुल चुके हैं, अब बैटरी को हम ओपन करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से हम इसको खोलेंगे। यहाँ पर ओपनर की मदद से भी आप इसे खोल सकते हैं, ये आसानी से खुल जाता है। एंड यहाँ पर इस तरीके से ओपनर से आप इसको खोल लीजिए। ओपनर का भी लिंक दे दूंगा और Screwdriver का भी लिंक दे दूंगा, जो जो चीज़ें आपको ज़रूरत है। और रेट अगर सही लगे तो ही खरीदिएगा। एंड यहाँ पर एक स्क्रू और है, तो फाइनली हमारा मोबाइल खुल चुका है। अब यहाँ पर हम चलेंगे इसके पावर बटन की तरफ। यहाँ पर के भी अभी सारे स्क्रू अपन खोल लेते हैं। वन टू दो ही है, चलिए इसको खोलते हैं फटाफट से। यहाँ पर जितने भी हमें कनेक्टर्स दिख रहे हैं सभी के सभी हमने खोलने हैं। पहला कनेक्टर ये है और दूसरा ये वाला है, ये भी आसानी से इस तरीके से खुल जाएगा। एंड कैमरे का कनेक्टर नहीं खोलेंगे हम, बाकी सभी के सभी खुल चुके हैं। एंड यहाँ पर एक एंटीना का भी कनेक्टर है, उसे भी हम खोल लेते हैं। और यहाँ पर मदरबोर्ड को धीरे धीरे से हम ओपन करेंगे, ज़्यादा जल्दबाजी इस पर नहीं करनी है। चलिए इस तरीके से हम इसको खोल लेते हैं। तो मदरबोर्ड भी फाइनली हमारा बाहर निकल चुका है और एंटीना का कनेक्टर भी हम अभी हटा देते हैं, इसको बाद में हम अलग से जोड़ लेंगे। यहाँ पर देखिए फाइनली खुल चुका है और इधर पे चार पॉइंट्स दिए गए हैं जो कि इस सेक्शन से कनेक्टेड है, बटन वाले सेक्शन से यहाँ पर कनेक्टेड है। तीन बटन है और चार पॉइंट्स हैं, एक ग्राउंड का है और चार सॉरी तीन हमारे, एक वॉल्यूम अप का है, एक वॉल्यूम डाउन का और एक पावर का। कौन सा कहाँ का है ये भी हम ट्रैक करेंगे। मल्टीमीटर को चलिए हम कंटिन्यूटी के रेंज पर रख लेते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं। ध्यान से देखिए, आ, सबसे पहले इसको रख लेते हैं ग्राउंड पे। तो ये पट्टी हमारी ग्राउंड की रहती है और ग्राउंड का इसमें से जो भी बीप करेगा वो ग्राउंड का कहलाएगा। ये देखिए ग्राउंड का फर्स्ट नंबर का है, यानी कि ये वाला, ये ग्राउंड का है। आपको मल्टीमीटर नहीं दिखाने के बजाय बल्कि मैं ये पॉइंट दिखाऊंगा क्योंकि आप ऐसे बीप से भी समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा ग्राउंड का। तो इसका मतलब है कि हमारा अब दूसरे नंबर पे चलेंगे। दूसरे नंबर पे जाके हम बटन को प्रेस करेंगे। इन दोनों को हम इस तरीके से अटैच करते हैं और यहाँ पर बटन को प्रेस करते रहेंगे। जिस बटन को दबाने से बीप बजेगी वो बटन वही काम करेगा, यानी कि वो बटन, यानी कि वो पॉइंट उस बटन का होगा, पता चल जाएगा, ठीक है। दूसरे और ग्राउंड को हम अटैच करते हैं और एक एक करके हम बटन को प्रेस करते हैं। वॉल्यूम अप वाला काम नहीं कर रहा, वॉल्यूम डाउन वाला भी काम नहीं कर रहा है एंड पावर वाला भी काम नहीं कर रहा है। चलिए हम फोर्थ पे चलते हैं एंड फोर्थ पे, एक मिनट, फोर्थ पे वो देखिए वॉल्यूम अप वाला काम कर रहा है यार, फोर्थ पे वॉल्यूम अप वाला काम कर रहा है, ये देखिए, लेकिन प्रॉपर नहीं हो पा रहा प्रेस करने से, ऐसा है ना, ऐसा हिल हिल रहा है। यानी कि इसका मतलब ये है कि इसमें जो है हमारा बटन के अंदर कार्बन लगा हुआ है, बटन को हमें अभी क्लीन करना है। चलिए वो सब हम बाद में करेंगे, पहले हम एक काम करके देख लेते हैं कि इसमें इसको अटैच करके यहाँ पर बैटरी लगा के इसके जस्ट नीचे जो पॉइंट आते हैं ये अटैच होते हैं ना, ये इस बटन के पास में अटैच होते हैं, इनको हम शॉर्ट करेंगे। अंदाजे से एक एक करके हम ग्राउंड के साथ शॉर्ट करेंगे। जो पावर का होगा ग्राउंड के साथ शॉर्ट करने पर ऑन हो जाता है, यानी कि पावर का बटन हमेशा ग्राउंड के साथ अटैच करने पर ऑन होता है और वॉल्यूम का ग्राउंड के साथ अटैच करने पर वॉल्यूम काम करता है। यानी कि इन बटनों को कनेक्शन हम ग्राउंड से करेंगे, यानी कि इनको ग्राउंड के साथ अगर शॉर्ट करेंगे तो हमारा वर्क करने लगेगा। तो पावर का बटन अभी पता चल जाएगा इसमें प्रेस करने से कौन सा वाला है। यहाँ पर पहले मैं सभी कनेक्टर्स को जोड़ लेता हूँ। आ, वैसे मुझे लगता है कि बटन में ही कार्बन आ गया है क्योंकि यहाँ पर काम प्रॉपर नहीं कर पा रहे, प्रॉपर यहाँ पर बजर नहीं दे पा रहे हैं। चलिए देखते हैं। एंड बैटरी को इस तरीके से कनेक्ट करता हूँ और ऐसे प्रेस करने के बाद यहाँ पर बटन हल्का हल्का सा मुझे दिख रहे हैं तो उनको मैं ग्राउंड के साथ शॉर्ट करता हूँ। चलिए इस तरीके से आपको दिखाऊं, शायद आपको दिखने लगे। देखिए हमारे पावर ऑन हो चुका है, देख सकते हैं आप। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये फर्स्ट वाला, हाँ फर्स्ट, दूसरा, तीसरा, चौथा, फर्स्ट, तीसरा, पहला और तीसरा शॉर्ट करने से ये ऑन हो गया। इसका मतलब मोबाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, है तो सिर्फ बटन की ही प्रॉब्लम है। बटन में मे भी कार्बन लगा हो सकता है और यहाँ पर थोड़ा सा देखिए कार्बन सा लगा हुई है, हो सकता है कुछ वाटर डैमेज हुआ हो इसमें। चलिए ये हमें पता चल गया। अब हम यहाँ पर से हम बैटरी को निकाल के और इसके बटन को निकाल के हम क्लीन करते हैं। यहाँ पर बटन का पत्ता निकालने के लिए इस तरीके से आप चिमटी इधर पे डालिए और इसको इस तरीके से आपने निकालना है बाहर। ये आसानी से निकल जाता है। यहाँ पर ग्लू वगैरह लगाए रहते हैं तो आसानी से निकल जाता है। इस तरीके से निकालने के बाद आपको ये देखिए इस तरीके से बाहर निकालना है और यहाँ पर भी हल्का सा इस तरीके से उठा के इसको बाहर निकालना है, खींचना नहीं है वरना पत्ता कट जाएगा। पत्ता कट गया समझ लो, फिर आपने जो है नया यहाँ पे लगाना पड़ेगा। अगर आपके पास अवेलेबल हो तो बिल्कुल लगा सकते हैं नया वाला भी। फ़िलहाल अभी हम इसको ही रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पर यहाँ पर इसको खोलने का रहता है, इसके जस्ट पीछे टेप रहता है इसको खोलने के लिए, और यहाँ पर से हम खोल के क्लीन करेंगे इसके पत्ते को। यहाँ पर ये देखिए ये टेप रहता है, इसको खोल के इसका बटन ओपन हो जाता है। डेफिनेटली ये कार्बन आने की वजह से होता है, इस बात को आप ध्यान में रखिए। अभी हम इसमें दूसरा टेप बाद में लगा लेंगे, पहले इसको हम हटा लेते हैं। आपको दिख जाएगा यहाँ पर कार्बन, ये देखिए ये कार्बन आने की वजह से ऐसा हुआ है। ये देखिए इसमें कार्बन और ये हरे रंग का इसमें भी कार्बन। ये ये होता है वाटर डैमेज की वजह से, असल में पानी जाने की वजह से ऐसा होता है। अब शायद आपको दिख रहा होगा। इसको स्क्रैच करके क्लीन करना है और इसको भी स्क्रैच करके क्लीन करना है आपने। इतना कर लो काम बन जाएगा, आपको पत्ता खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना कर लो बस काम। इसको भी स्क्रैच करके क्लीन कर लो। वैसे ही एक बटन ये काम नहीं कर रहा था सही से, यहाँ पर दूसरा वाला भी पहले दिखा दूँ आपको। इसमें भी कार्बन निकल रहा है, देखिए ये प्लेट पूरी कार्बन से गंदी है और यहाँ पर भी देखिए पूरा कार्बन लगा, इसको स्क्रैच करके हमने क्लीन करना है। ये देखिए पूरा एक कार्बन ही है। दोस्तों यहाँ पर इतना काम करने के बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी एक वाइट टेप की। इस तरीके से वाइट टेप इसकी ज़रूरत पड़ेगी, बस इसी का मेन काम है सेलो टेप। अब यहाँ पर आपने इन सभी बटन को इसमें चिपकाना है। पहले आप इसको नाप लो भाई कितना लग रहा है वाइट टेप, इस तरीके से नाप लो।
लगभग इतना लगेगा, है ना, इतना इतना लगभग लग रहा है। बस इतना हमने कट कर लिया और यहाँ पर इतना और एक्स्ट्रा कट कर लिया है। इतना बोले तो थोड़ा सा बढ़ा के हम इसको कट कर लेंगे, है ना। बस अब इसके बाद अगला काम है यहाँ पर सभी बटन्स को इसमें चिपकाने का। तो सभी बटन बहुत ही ध्यान से देखना है आपने। देखिए सभी बटन फ़िलहाल मैंने क्लीन कर लिए हैं और इस तरीके से पहले इसको चिपकाना है अपन ने इसके सेंटर में इस तरीके से। और चिपकाने के बाद ये देखिएगा यहाँ पर इस तरीके से लगना है। पहले आपको देख लेना है कि यार छोटा तो नहीं पड़ेगा टेप, ठीक है, टेप छोटा नहीं पड़ने का। यहाँ पर आप इसको चिपका लो इस तरीके से, ठीक है, चिपक गया। इसके बाद फिर अगला बटन यहाँ पे रखना है आपने। मुझे लगता है कि थोड़ा और टेप और लंबा लगेगा, यानी कि बटन को थोड़ा सा और आगे हमने लगाना था, यानी कि थोड़ा सा यहाँ पर। चलिए इसको ही लगा लेते हैं। यहाँ पर चिपका लिया इस बटन को, इसके सेंटर में लग गया। अब देखिए यहीं से स्टार्ट करते हैं, यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिएगा ये चिपक गया। अब हमने रखना है यहाँ पर बटन को, और यहाँ पर बटन को रखने के बाद फिर हमने इसके ऊपर सेलो टेप लगा लेना है। देखिए आराम से इसको उठाना है बटन को, और यहाँ पर रख के फिर हमने सेलो टेप मार लेना है इस तरीके से। इससे भाई आ, इसको घर में भी क्लीन कर लेंगे, नो प्रॉब्लम, आपका दो तीन सौ रुपया बच जाएगा। काफ़ी लोग पत्ता डालने की सलाह देते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है पत्ता डालने की, जब ये काम घर पे ही हो जा रहा है तो पत्ता डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको थोड़ा और हमने इधर खिसकाना था, तो इस तरीके से हमने सेट करना है। पहले मैं सेट कर लूँ, बाकी आपको मैंने गाइड कर लिया है, वरना वीडियो का जो ड्यूरेशन है काफ़ी लंबा हो जाएगा, अब आप लोग भी बोर हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने चिपका लिया है और उसके बाद टेप को एक तरफ से मोड़ लेना है और यहाँ पर भी आप कटिंग करके इसको इस तरीके से मोड़ सकते हैं। यहाँ पर जैसे इसकी कटिंग हुई है वैसे कटिंग करके इसको मोड़ सकते हैं। देखिए बिल्कुल उसी तरीके से मुड़ मुड़ जाएगा और ये और भी सही तरीके से यहाँ पर लग जाएगा। तो देखिए इसे नहीं भी मोड़ेंगे तो भी चल जाएगा। यहाँ पर उसके बाद कटिंग कर लीजिए, इसको चिपका लीजिए।
देखिए फाइनली हमने इसको बना लिया है और रेडी हो चुका है। देखिए अब कोई ज़रूरत नहीं है अपने नए बटन ख़रीदने की, इसको भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। बाकी ये जो खाँच कटी हुई थी बिल्कुल उसी तरीके से हमने यहाँ पर लगाया हुआ है, बस लग चुका है। इसके नीचे भले आप थोड़ा सा ग्लू वगैरह डाल के इसको सेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी प्रॉपरली बैठ नहीं पाएगा। अब यहाँ पर हम इसमें जोड़ते हैं, फटाफट से इसको जोड़ लेते हैं और एक कनेक्टर को जोड़ते हैं और ऑन करके आपको मैं पहले दिखा देता हूँ, बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा। चलिए थोड़ा सा मैं कैमरा को सेट कर लूँ एंड यहाँ पर मैं करता हूँ ऑन। इस पर यहाँ पर दबाना ज़रूरी है, अभी हमने नट वगैरह कुछ नहीं लगा के रखे हुए। और यहाँ पर देख सकते हैं आप ये मोबाइल ऑन हो चुका है बिल्कुल मज़े से, कोई भी ज़्यादा मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो डेड होने के कई सारे कारण हो सकते हैं, इसलिए आप ध्यान दीजिए। आप काफ़ी ज़्यादा जो है अपना पैसा वेस्ट करने से बच सकते हैं। चलिए ये ऑन होते रहेगा, इसको हम पहले हटाते हैं। बाकी के जो हमने कनेक्टर्स वगैरह हटाए थे वो हम जोड़ लेते हैं। और ये एंटीना लगाना ना भूलिए, एंटीना लगाने से काफ़ी लोग ना भूल जाते हैं तो नेटवर्क की इश्यू आने लगता है। तो पहले मैं इसको सही से सभी कनेक्टर्स वगैरह लगा लूँ, उसके बाद मैं इसको पैक कर लूँगा। यहाँ पर फाइनली मैंने सभी को जोड़ लिया है। अब मैं यहाँ पर इसके बैक पैन कवर को लगा लेता हूँ, पैनल नहीं बल्कि कवर कहूँगा इसे। चलिए ये लग चुका है। और यहाँ पर ग्लू लगाना चाहे तो लगा सकते हो, वैसे सेट हो ही चुका है, ग्लू आगे ज़रूरत है नहीं ग्लू लगाने की। अब बस यहाँ पर फटाफट से सभी स्क्रू मैं लगा लेता हूँ और उसके बाद मैं एक बार पहले ऑन करके ही दिखा देता हूँ, है ना, फाइनली ऑन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर प्रेस हो चुका है क्योंकि वो यहाँ से दब चुका है। देखिए देखिए इस बटन के थ्रू मैं यहाँ पर प्रेस करके इसको ऑन कर रहा हूँ। जैसा पहले हमने मशक्क़त करी थी वैसे हमने अभी इतना मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, सिर्फ हल्का सा प्रेस करके ऑन हो जा रहा है। तो देखिए कितने आसान तरीके से हमने उसको रिपेयर कर लिया है, बस थोड़ा सा ट्रिक लगाना पड़ता है। ये हर किसी को पता नहीं रहता, इसलिए हम वीडियो के माध्यम से सभी के साथ ये चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें शेयर करते हैं कि आप लोग ये चीज़ें खुद भी कर सकते हैं।